हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ऑटोमेटिक वर्सेस manual कार की। कौन सी कार हमें लेना बेहतर रहेगा, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और मैं कुछ ऐसी आपको पॉइंट की बात बताऊंगा कि आपका कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा बिल्कुल। उसके बाद आप डिसीजन ले पाएंगे कि मुझे ऑटोमेटिक लेनी है या manual लेनी है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ऑटोमेटिक और manual एक्चुअल क्या है, जो भी कंपनीज ये कारें बना रही है उनका एक मोटिव है। मोटिव ये कि ड्राइविंग को हमें आसान करना है, ईजी करना है, हमें जो कस्टमर है उसकी लाइफ को आसान करना है, जो कार यूज कर रहा है उनका। तो इस पर्पज़ से ये कार हमें बनाई गई है। तो अगर आपकी सिटी में ड्राइविंग ज़्यादा है और आप न्यूली ड्राइव है और आपने अभी ड्राइविंग सीखी है और सिटी ड्राइविंग आपकी ज़्यादा है और डेली की लगभग सिटी में ही आप थर्टी फाइव फोर्टी चलते हो आप, और आपका फील्ड वर्क भी है, सिटी में आप ड्राइव कर रहे हो, तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ऑटोमेटिक लें। क्योंकि ऑटोमेटिक का सबसे फ़ायदा, सबसे प्लस पॉइंट ये है कि बार बार आपको गियर शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है। एक तो हाँ, हैंड आपका फ्री, मेंटली आप फ्री रहोगे, और एक आपका clutch से पैर फ्री रहेगा। तो इट मीन्स ड्राइविंग ईजिली हो गया, ईजिली हो गया। प्लस आप सिटी में जब चला रहे हो तो मेंटली भी आप फ्री हो, तो मेंटली फ्री हो तो जब इन चीज़ों से आप फ्री रहोगे तो एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और जब आप एक automatic कार आप चला लेते हो तो उससे बेहतर कार आपको कोई नहीं लगती। अब manual है कार, देखिए कॉस्ट में ज़रूर फ़र्क है दोनों की, ऑटोमेटिक और manual कार में। मिनिमम हम छोटी कार की अगर बात करते हैं, जब हम छोटी कार लेते हैं सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये का डिफरेंस आता है। थोड़ा सा फ्यूल कंजप्शन का भी फ़र्क रहता है। ऑटोमेटिक थोड़ा कम देती है, manual थोड़ा ज़्यादा देती है, बट उसका प्लस पॉइंट भी है। प्लस पॉइंट ये है कि आप ड्राइविंग आपके लिए ईजीली है, आपका लाइफ ईजी है, मेंटली आप फ्री चल रहे हो और सिटी ड्राइव ज़्यादा है तो आपके लिए। और आने वाला टाइम देखिए, आने वाला टाइम ऑटोमेटिक ही है, क्योंकि हर कंपनी इसी पे काम कर रही है कि ड्राइविंग कितनी ईजी बनाए लोगों के लाइफ में। रीज़न उसका क्या है कि आप देखिए इतने सारा एक्सीडेंट हो रहे हैं हमारे इंडिया में। एक्सीडेंट को कम करने के लिए बहुत सारे कंपनी इस पे काम कर रही है, बहुत सारे फीचर्स ला रहे हैं। तो ये फीचर्स क्यों लाया जा रहा है? ये फीचर्स इसलिए लाया जा रहा है कि हम एक्सीडेंट को कम करें, हम जो कार के अंदर ड्राइविंग कर रहा है उसको मेंटली फ्री रखें। तो यही तो यही तो आज के डेट में बहुत सारे सेंसर आ रहे हैं कि सेंस करके कार एक्सीडेंट होने से पहले स्टॉप हो जाती है। ये सब क्यों आ रहा है? ये सब ये आ रहा है कि आपके लाइफ को इजी करे। और देखिए सबसे इम्पोर्टेंस होता है किसी के लिए भी, कार कंपनी के लिए और आप अपने लिए भी कि आप यानी आप इम्पोर्टेंस हो, तो आपकी लाइफ इजी करना है, एक्सीडेंट को कम करना है, तो लाइफ सेफ हमें करना है। अब देखिए manual, ऐसा नहीं कि manual कार ख़राब है या manual से एक्सीडेंट ज़्यादा होती है। Manual उनके लिए है जिनको इमीडिएट पिकअप चाहिए, ड्राइविंग में फ़न चाहिए, इमीडिएट पावर में ओवरटेक करने के लिए, या जिनकी हाईवे ड्राइव ज़्यादा है तो उनके लिए बेटर है। और जिनको या ये है कि हफ्ते में तीन दिन चलना है या दो दिन चलना है या हमारी हाईवे ड्राइविंग होती है यार, तो उसके लिए manual car अच्छी है। Manual अगर आप वो लेता है तो बहुत अच्छी है, बट हमें डेली यूज़ करना है, मुझे ऑफिस जाना है और सिटी ड्राइविंग है, स्पेशली गर्ल्स के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ है automatic car. गर्ल्स के लिए, जैसे कोई गर्ल्स है और अभी अभी नई कार चलाना सीखी है उन्हें और उन्होंने ऑफिस ज्वाइन किया है, उनकी ऑफिस सिटी के अंदर ही है, उन्हें पंद्रह बीस किलोमीटर जाना है, तो उनके लिए तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ऑटोमेटिक पर जा सकते हैं। और ऑटोमेटिक में बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज़ की कारें आई है और टेक्नोलॉजी बहुत इंप्रूव हो गई है, तो माइलेज भी इंप्रूव हुआ है। तो आप समझ गए होंगे कि आपको ऑटोमेटिक लेना है या manual लेना है। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा सिटी ड्राइव आपका ज़्यादा है तो फिर आप ऑटोमेटिक चूज़ कर सकते हैं। Thank you very much.
आप घूम गए।